Hello friends, USB 3.0 की speed USB 2.0 से 10 गुना जादा होती है और इसलिए हमें laptop, desktop, PC में होने वाले USB 3.0 port का यूज करना चाहिए लेकिन friend इसके लिए जरूरी है कि attach होने वाली 3.0 device हमारे system के 3.0 port से ही connect हो तो friend सबसे पहले हमें अपनी system में जाकर के चेक कर लेना चाहिए इसमें USB 3.0 port है जो की high speed हमारा यहां पर देता है तो friend उसके लिए simple से आपको अपना PC जो है open कर लेना है और वहां पर window R press कर देना है और window R press करने के बाद friends आपको यहां पर एक command type करनी है dev mgmt.msc इसके बाद आपको enter press करना है और उसके बाद से यहां पर आपका device manager open हो जाता है यहां पर आप नीची साइट में देहेंगे universal serial bus controller यहां पर जितने भी आपके system में universal यानि की USB जितने controller सारी की यहां पर list आ जाती है इसमें friends आपको दिख जाता है कि इसमें USB 3.0 आपका high speed जो की port है वो है या नहीं है तो friends जैसे आपको यहां पर USB 3.0 का यहां पर मिल जाता है तो friends यहां पर हमारे पास तीन पॉइंट है इस चीज को verify करने के लिए कि कौन सा हमारा 2.0 कौन सा हमारा 3.0 है तो friends सबसे पहले यहां पर बात करते हैं sign की तो friends आप USB 2.0 का sign आपने देखा है होगा कि इस टाइप से रहता है तो second friends हमारा point है वो है color तो अगर friends मालीजे जो port होता है उसके पीछ की प्लास्टिक है अगर यह मालीजे black color की है तो आपका USB 2.0 है otherwise friends यहां पर अगर इसको आपको blue मिलता है तो यह हमारा 3.0 है friends अब यहां पर जो प्लास्टिक है वो red color का भी आने लगा जो यह शो करता है कि यह 3.1 या 3.2 का जो second generation जो आ रहा है उसका यह port है हर्ड जो points यहां पर जो आपको deadly shore कर देगा तो friends वो है यहां पर appearance यानि उसको आप अगर घौर से अगर आप देखेंगे तो आप आएंगे जहां पर आपको चार connector मिलेंगे वो आपका USB 2.0 port है और जहां पर आपको यहां पर 9 connector जहां पर show होते हैं यह friends आपका 3.0, 3.1 जो ह आपका connector है तो friends आई होब कि आपने 2.0 और 3.0 जीज़ी पूट आसानी से यहां पर identify कर लिया और यहां पर आप उसके साब से data transfer speed का फायदा उठा सकते हैं तो friends एक प्यार असर लाइक कर दीजे और प्लीज सेर्ण को subscribe करके चैनल सपोर्ट कीजे थैंक्यू